खाद्य अन्न पदार्थ सुरक्षा। खाद्य स्रोत अपने शरीर को मिलने वाले घटक, ज्वार, गेहूँ, बाजरा, चावल, कार्बोजी पदार्थ कार्य ऊर्जा का निर्माण। दलहन और सभी दालें प्रथिन कार्य शरीर की वृद्धि तथा शरीर के क्षरण की पूर्ति। तेल, घी, वसा कार्य ऊर्जा का निर्माण। फल, सब्जी, जीवन सत्व तथा खनिज कार्य रोग प्रतिकारक क्षमता निर्मित करना शरीर की विभिन्न प्रक्रियाएँ। शरीर की वृद्धि के लिए कार्बोजी पदार्थ, प्रथिन, वसा, जीवन सत्व, खनिज तथा रेशेदार पदार्थ आवश्यक होते हैं। भोजन के ये घटक जिन पदार्थों से प्राप्त होते हैं, वे यदि खराब हो जाएँ अथवा उनमें कीड़े लग जाएँ, तो इसे खाद्य विकृति कहते हैं। खाद्य विकृति, जब किसी खाद्य के रंग, गंध, जाति, गुणवत्ता तथा स्वाद में परिवर्तन हो जाए और उसके पोषकों का विनाश हो जाए, तो इसे खाद्य विकृति कहते हैं। खाद्य विकृति के मुख्य कारण। प्राकृतिक कारण, फलों अथवा फलों के छिलकों का काला पड़ना, कड़वी होना या दुर्गंध आना। ऐसे खाद्य खाने के लिए उपयुक्त नहीं होते। ये सभी परिवर्तन आंतरिक घटकों द्वारा होते हैं। मानव निर्मित कारण मनुष्य की प्रक्रियाओं द्वारा खाद्यों में विकार उत्पन्न होना। एग्जाम्पल आवश्यकता से अधिक पकाना, गीले स्थान पर रखना, अनुपयुक्त स्थान पर संग्रह करना। ऐसा करने पर भी खाद्य की गुणवत्ता में विकार आता है। परिवहन के समय होने वाला विकार, गलत ढंग से संधारण भी विकार उत्पन्न करते हैं। खाद्यों का अपना गुणधर्म दूध, मांस इत्यादि खाद्यों में अम्लीय अथवा क्षारकीय गुणधर्म होने के कारण ये शीघ्र विकृत हो जाते हैं। रासायनिक अभिक्रिया कुछ खाद्य धातु के संपर्क में आने पर रासायनिक अभिक्रिया होने के कारण विकृत हो जाते हैं। सूक्ष्मजीव तथा कीटक, खाद्यों में सूक्ष्मजीवों तथा कीटकों के प्रवेश से भी ये विकृत होते हैं। ऐसे सूक्ष्मजीव हवा, पानी तथा जमीन में होते हैं। विकृत खाद्य खाने पर रोग होते हैं और हमारी प्रकृति में भी खराबी पैदा होती है। इसलिए हमारा भोजन उत्तम गुणवत्ता वाला होना आवश्यक होता है। खाद्य का व्यर्थ जाना रोकना महत्वपूर्ण। विज्ञान तथा प्रौद्योगिकी की सहायता से हमारा देश विभिन्न प्रकार के अनाज, फल, सब्जियाँ, मछलियाँ और दूध तथा दूध से निर्मित खाद्यों का अत्यधिक मात्रा में उत्पादन में पर्याप्त आगे है। फिर भी वर्तमान समय में हमारे देश तथा पूरे विश्व में खाद्यों का अकाल है। कुछ लोगों को तो एक समय का भी भोजन उपलब्ध नहीं है। ऐसी स्थिति में खाद्यों के व्यर्थ जाने को टालना आवश्यक है। खाद्यों की मात्रात्मक क्षति क्वांटिटेटिव वेस्टेज ऑफ फूड। खेती करने की गलत विधि, जैसे मुट्ठी से बोना, गलत ढंग से मड़ाई, अनुपयुक्त भंडारण तथा वितरण की गलत विधि का उपयोग करना।
भोजन ग्रहण करने की सामूहिक तथा पारंपरिक विधि। आग्रह हट करके भोजन परोसना। इन सभी क्रियाओं द्वारा खाद्य की मात्रात्मक क्षति होती है। खाद्य गुणवत्ता में क्षति क्वालिटेटिव वेस्टेज ऑफ फूड। खाद्य के संरक्षण में संरक्षण की गलत विधि का उपयोग, खाद्य परिरक्षकों का अनावश्यक उपयोग। खाद्य को अत्यधिक पकाना, सब्जियों को काटने के बाद धोना, विकारी फलों, आम, अंगूर आदि का गलत संधारण तथा खाद्य तैयार होने के बाद ग्राहक तक पहुँचने के समय में विलंब। खाद्य की क्षति रोकने के उपाय। थाली में आवश्यकता से अधिक भोजन न परोसना, थाली में भोजन समाप्त करना, उसे फेंकना नहीं बल्कि पुनः उपयोग करना। भोजन को अधिक समय तक न पकाना। जितना आवश्यक हो उतना ही अनाज, फल, सब्जियाँ खरीदना। अधिक खरीदी की लालच न करना। अनाजों तथा उसके जैसे अन्य खाद्यों के सही ढंग से संचित करना, जैसे दूध, फल। वायुरोधी डिब्बों तथा बोतलों में भरे गए खाद्यों का उपयोग करने के पहले उन पर अंकित उपयोग की अंतिम तारीख या माह अवश्य देखना और उसके पहले ही उनका उपयोग कर लेना। विश्व खाद्य संरक्षण दिवस। प्रति वर्ष 16 अक्टूबर के दिन विश्व खाद्य संरक्षण दिवस मनाया जाता है। इस दिवस के मनाने का मूल उद्देश्य खाद्य संरक्षण करने और खाद्य का विनाश रोकने के प्रति लोगों में जागरूकता उत्पन्न करना है। खाद्य भंडारण तथा रक्षण Food Storage and Safety खाद्य भंडारण की विभिन्न विधियाँ हैं। एग्जाम्पल खाद्य को ठंडा करना, धूप में रखना, सुखाना, उबालना, वायुरोधी डिब्बे में रखना इत्यादि। ऐसा करने से खाद्यों में सूक्ष्मजीवों की वृद्धि नहीं होती। खाद्य संरक्षण तथा परिरक्षण। खाद्य संरक्षण, खाद्य को सुरक्षित बनाए रखना ही खाद्य संरक्षण है। विभिन्न कारणों से खाद्यों में सूक्ष्मजीवों की वृद्धि होने पर वे खराब, विकृत हो जाते हैं, उनमें कीड़े लग जाते हैं। इसलिए इससे सुरक्षित रखने का सही उपाय करना आवश्यक है। खाद्य परिरक्षण, विभिन्न प्रकार के परिरक्षकों का उपयोग करके खाद्यों में उत्पन्न होने वाले विकारों को रोकने की विधि को खाद्य परिरक्षण कहते हैं। ऐसा खाद्य अधिक समय तक टिकता है। कौन क्या करता है? खाद्य एवं औषधि प्रशासन एफडीए यह वास्तव में सरकारी यंत्रावली है। यह संस्थान खाद्यों एवं औषधियों का प्रमाणन करके उनके उत्पादन तथा वितरण पर नियंत्रण रखने का काम करता है। भारतीय खाद्य संरक्षा एवं मानक प्राधिकरण Food Safety and Standards Authority of India नामक संस्थान को खाद्य संरक्षण और मानक द्वारा कानून 2006 के अनुसार स्थापित किया गया है।
खाद्य संरक्षण की विधियाँ। हिमीकरण, घरों के प्रशीतक फ्रिज में रखने पर खाद्य सुरक्षित तथा खाने योग्य बने रहते हैं। धूमायन, इस विधि में खाद्यों को धुआँ देकर संरक्षित करते हैं। इस प्रक्रिया में एल्यूमिनियम फास्फाइड की निर्धारित मात्रा का उपयोग करते हैं। कीटनाशकों का उपयोग, खाद्य संरक्षण के लिए अनेक कीट रक्षक उपयोगी होते हैं। बोरों में भरकर उन पर मेलथियोन की फुहार इसलिए छोड़ी जाती है। किरणीयन रेडिएशन, इस प्रक्रिया में खाद्यों पर आयनीकारक विकिरणों का फवारा छोड़ा जाता है। जैसे उच्च ऊर्जा वाले इलेक्ट्रॉन त्वरक द्वारा निर्मित एक्स किरणें अथवा रेडियोधर्मी समस्थानिकों उत्सर्जित गामा किरण। इस प्रक्रिया में कीटक, सूक्ष्मजीव, फफूंदी आदि नष्ट हो जाते हैं। गैसों का उपयोग, वायुरोधी पैकेटों में बंद खाद्यों पर नाइट्रोजन गैस का उपयोग करने से उनमें फटी नहीं लगती। यह कीटकों को भी नष्ट कर देती है। परिरक्षकों का उपयोग, प्राकृतिक परिरक्षक, नमक, शक्कर, तेल जैसे प्राकृतिक परिरक्षक खाद्य संरक्षण करते हैं। रासायनिक परिरक्षक, एसिटिक अम्ल, विनेगर, सिरका, साइट्रिक अम्ल, सोडियम बेंजोएट तथा कुछ नाइट्रेट और नाइट्राइट लवण। पास्तरीकरण, दूध या दूध जैसे अन्य पदार्थों को पास्तेरीकरण विधि से विशिष्ट तापमान पर स्थिर रखकर उन्हें संरक्षित करते हैं। सर्वप्रथम दूध को 80 डिग्री सेल्सियस तापमान पर लगभग 15 मिनट तक गर्म करके उसे शीघ्रता से ठंडा करते हैं। फलत उसके सूक्ष्मजीव नष्ट हो जाते हैं और यह दूध पर्याप्त अधिक समय तक टिकता है। इस विधि को लुई पाश्चर नामक वैज्ञानिक ने विकसित की थी। खाद्य अपमिश्रण फूड अडल्टरेशन खाद्य अपमिश्रण इस प्रकार होता है। खाद्यों का कोई महत्वपूर्ण घटक निकालने के बाद ग्राहक के हाथ बेचना। हानिकारक रंग या पदार्थ मिश्रित करना। निम्न गुणवत्ता वाला सस्ता तथा अखाद्य पदार्थ मिश्रित करना। खाद्य अपमिश्रण के प्रभाव अपमिश्रणयुक्त खाद्य स्वास्थ्य के भयंकर रूप में हानिकारक होते हैं। खाद्य अपमिश्रण की जांच के उपाय दूध, मिर्च का चूर्ण, हल्दी तथा सूजी में किए गए अपमिश्रणों की जांच करने के उपाय हैं। लोकसभा द्वारा ईयर 1954 में खाद्य अपमिश्रण प्रतिबंधक कानून पारित किया गया है। इसमें समय समय पर संशोधन करके वर्ष 1976 के संशोधित कानून के अनुसार अपमिश्रण करने वालों को आजन्म कारावास के दंड का प्रावधान किया गया है। अन्य व्यवस्थाएं, खाद्य का भंडारण उचित स्थान पर तथा सही प्रकार किया जाए। खाद्य का वेष्टन उसे नष्ट न करे। वेष्टन पर निर्माण का दिनांक, कालावधि तथा संग्रह संबंधी सूचनाएं स्पष्ट लिखी हों। खाद्य अपमिश्रण संबंधी प्रयास। फलों को रासायनिक पदार्थों के इंजेक्शन देकर उन्हें आकर्षक तथा स्वादिष्ट बनाते हैं।
दूध बेचने वाले दूध में यूरिया मिश्रित करके उसकी स्निग्धता बढ़ाते हैं। कुछ विक्रेता बहुत से वायुरोधी डिब्बों तथा पैकेटों पर अंकित एक्सपायरी डेट बदल देते हैं। इससे उन्हें तो लाभ होता है, परंतु ग्राहक के लिए यह खतरनाक सिद्ध होता है। कैल्शियम कार्बाइड तथा अन्य रसायनों का उपयोग करके केले तथा अन्य फलों को आकर्षक तथा पीताभ बनाते हैं। शीतपेयों में कार्बोनेटेड सोडा तथा फॉस्फोरिक एसिड जैसे घातक पदार्थों का उपयोग करते हैं। For more update please like share and subscribe to my channel. Thank you.